साल 1993 में गोविंदा की सुपर हिट मुवी आंखे तो आप सब ने देखी ही होगी जुसमें नजर आए कलाकारों ने अपने हरे का किरदार को बखुबी से परदे पर उतार कर करोडों दश्चकों को अपना दीवाना बना दिया था और उन्हीं में से एक अभिनेत्री है राज जो इस फिल्म में प्रिया मोहन के किरदार में नजर आई थी और इस फिल्म में इन्हों ने अपने किरदार को बखुबी पर उतार कर अपनी खुबसूरत अदाओं और दमदार आक्टिंग से करोडों दश्चकों को अपना दीवाना बना दिया था लेकिन दोस्तों आज फ बातों की जनकारी देने वाले हैं तो अगर आप भी इनके बारे में जाना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अन तक बने रहिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें आखे फिल्म में प्रिया मोहन की भूमी का निभा कर दर्शकों के दिलों पर राज कर चुके अभिनीतरी राजिश्वरी है जिनका जनम 25 जुलाई 1975 को मुंबई में हुआ था इसलिए इन्होंने अपनी सारी पढ़ाई वहीं से की थी लेकिन अगर बात कर इनके आक्टिंग करियर के बारे में तो आपको बता दे इन्होंने अपनी आक्टिंग करियर के शुरू आत साल 1993 में आए फिल्म आखे से की थी जिसमें इनके खुबसूरत अदाउं और दमदार आक्टिंग से करोडों दर्शक इनके दीवाने हो गए थे और ये अपनी पहली फिल्म से ही बॉलिवूड इंडस्ट्री में काफी मशूर हो गई थी जिसके चलते इन्हें आगे चलकर मैं खिलारी तू अनारी तुम जी ओ हजारों साल और दिल आ गया जैसी कई फिल्मों में काम करने का मौका मिला पर ये बॉलिवूड इंडस्री में अपना कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई जिसके वज़े से इन्होंने अपने अरुख टीवी इंडस्री की और मोड लिया जि ये 32 सालों में पहले से काफी जादा बदल चुकी है जी हाँ अब ये 44 साल की हो गई है और जहां ये फिल्म में शॉर्ट स्टाइलिश अड्रेस एक मौडन गर्ल के रूप में नजर आई थी जिसमें ये बहुत खुबसूरत लग रही थी तो वहीं अब ये बढ़ती उम्र के साथ पहले से और भी जादा खुबसूरत और स्टाइलिश हो गई है और हर तरह के स्टाइलिश अड्रेस केरी करती है जिसमें ये काफी मौडन और स्टाइलिश लगती है जहां फिल्म में नभे के दशक के स्टाइलिश हैर स्टाइल और लुक में नजर आई थी तो वही अब इन्होंने अपना स्ट्रेट हेर करवा लिया है जिसमें ये पहले से और भी जादा खुबसूरत और बोल्ड लगती है इसी के साथ आपको बताते चले कि फिलहाली आक्टिंग की दुनिया से दूर है और इसी बीच इन्होंने साल 2014 में सुधानशु स्वरूप से शादी क जो पेशे से एक इंटरनाशनल लॉयर है और इनके साथ ही ये मुंबई में काफी खुशाल जिन्दगे बिता रही है तो दोस्तों आपका क्या कहना है रागेश्वरी के बदले हुए रूप के बारे में जानकर आप हमें अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके ज़रू बताए साथ ही बॉलिवुट जगत से जुड़िये ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले